Hello and welcome to C D T F B. दोस्तों, cdtfb की नई क्लास में, नए ट्यूटोरियल में आज फिर आप लग सभी का स्वागत है। आज मैं आपको इस तरह के ग्लास और ग्लॉसी इफेक्ट किस तरह बना सकते हैं वो दिखाने की कोशिश करूंगा, रिफ्लेक्शन वाला, और किस तरह ऐसे स्पार्कल्स लगा सकते हैं जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। देखिए स्पार्कल्स हैं इसमें लाइटिंग के, इसमें सिंपल सेंटर में दिया हुआ है, इसमें यहाँ साइडों में दिए हुए हैं। तो कैसे आसानी से लगा सकते हैं, किसी भी शेप पर लगा सकते हैं आप वेक्टर पर बहुत आराम से। तो चलिए बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे, शुरू करेंगे आज की क्लास। तो सबसे पहले इसको मैं बॉटम में रख लेता हूँ, यहाँ ऊपर मैं आपको दिखाऊंगा। तो हम एक काम करते हैं, ये मैं इसको अनग्रुप कर देता हूँ सबको, मेरे शॉर्टकट बना हुआ है उससे कर रहा हूँ मैं। और इसमें से कोई भी एक ग्राउंड कॉपी कर लेंगे हम। ये देखिए, मान लीजिए ये वाली कर ली हमने, कंट्रोल से करेंगे ताकि यहीं सेंटर में आ जाए, ताकि और बना लेंगे। देखिए ये हो गई कॉपी। अब हमें सबसे पहले तो शेप चाहिए जिस शेप के ऊपर हम करना चाहते हैं। शेप कोई भी हो सकता है, राउंड हो, ओवल हो या कोई और शेप हो। तो हम ओवल पर करते हैं पहले, जैसे कि मैंने दिखाया हुआ है, और किसी शेप पर भी कर लेंगे अगर टाइम हमारा मिला तो हमें। देखिए मैंने ये कर लिया और इसकी आउटलाइन पे डबल क्लिक करूंगा मैं। यहाँ इसको फोर पॉइंट की कर रहा हूँ और साथ ही ये बिहाइंड वाली कर रहा हूँ मैं, आउटसाइड जो होती है, और अप्लाई कर दूंगा। देखिए इतनी बोल्ड आउटलाइन, मुझे यहाँ कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि समझ पाएँ। ये मैंने क्या बनाया है, ये मैं ये वाला पोर्शन बना रहा हूँ जिसमें ग्रेडियंट दिया हुआ है, ये साइड में रिफ्लेक्शन। सबसे पहले तो दो चीज़ समझ लीजिए, एक तो सबसे ज़रूरी है कोई शेप जिसके ऊपर रिफ्लेक्ट करेगा लाइट का, दूसरा क्योंकि वो ग्लास अगर इफेक्ट बना रहे हैं आप तो ये बीच का पोर्शन इसका ट्रांसपेरेंट होगा, ये इस तरह से, और जब ग्लास का ये पोर्शन ट्रांसपेरेंट होगा तो इसकी एज ऑब्वियसली कुछ ना कुछ डार्क एजेस होंगी थोड़ी सी, जहां से रिफ्लेक्ट करता हुआ ये एजेस पे से शार्प हो जाएगा डार्क। तो हमें यही बनाना है। देखिए वाइट मैं फिलहाल रख रहा हूँ और इसकी एजेस थोड़ी सी कम कर रहा हूँ, थ्री पॉइंट करता हूँ मैं, इतना सही है, मैं इतने पे काम करूँगा। और भी थिन रख सकते हैं आप, हम एक्सपेरिमेंट कर लेंगे बाद में। अब हम इसको क्या करेंगे, अरेंज में जाएंगे, कन्वर्ट आउटलाइन ऑब्जेक्ट, जिसका शॉर्टकट कंट्रोल शिफ्ट क्यू है, तो मैं इसको ओके कर दूंगा। इससे क्या होगा, हमें दोनों ऑब्जेक्ट सेपरेट मिल जाएंगे, एक ये और एक ये, और ये वाला भी फिल ऑब्जेक्ट है, या आउटलाइन नहीं रही। अब कंट्रोल जेड कर दूंगा तो हम इसमें अब ग्रेडियंट फिल कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि चारों तरफ की एजेस की हमें बिल्कुल बराबर की स्पेसिंग मिल गई आउटलाइन फिल करने से। अब मैं इसको थोड़ी देर के लिए बिल्कुल टोन चेंज कर देता हूँ डार्क, ताकि समझ में ना आए। और इस वाले पर हम काम करेंगे, येलो वाले पर। येलो वाले को हम ग्रेडियंट फिल करेंगे। ये देखिए ग्रेडियंट हम ब्लैक लेंगे ग्रेडियंट ब्लैक कलर फिल कर लेंगे यहाँ, या ग्रे कर लेंगे हम डार्क, और इस तरह ड्रैग कर कर यहाँ राइट टू लेफ्ट कर लेंगे। यहाँ वाइट एजेस दे देंगे, फिर यहाँ डार्क ग्रे दे देंगे बीच में कहीं, फिर यहाँ एक बार डार्क ग्रे दे देंगे। इस तरह से कुछ रिफ्लेक्शन बना लेंगे थोड़ा सा हम। इसका एंगल चाहे आप चेंज कर सकते हैं, इस तरह कुछ जैसा चाहें आप कर सकते हैं एडजस्ट इसको। ये तो फिलहाल मैं इसको ऐसा रख लेते हैं, और इस वाले पोर्शन पर हम रिफ्लेक्शन लगाएंगे। रिफ्लेक्शन देखिए यहाँ मैंने लगाया हुआ है ये, इसको प्लेन सिंपल भी लगा सकते हैं आप, हम अलग अलग दो तीन तरह के लगा देंगे। इसकी मैं कॉपी कर लेता हूँ ताकि अलग अलग ऑप्शन आपको दिखा सकूँ। कंट्रोल are कर देता हूँ। तो रिफ्लेक्शन लगाने के लिए हमें क्या चाहिए, एक शेप चाहिए। तो देखिए आप स्ट्रेट भी लगा सकते हैं, मैं सर्कल में लगाऊंगा इस तरह का रिफ्लेक्शन कुछ, ये ये सही है मेरे ख्याल से। और इसमें मैं वाइट फिल करूंगा, आउटलाइन नन कर दूंगा, ट्रांसपेरेंसी टूल का यूज़ करूंगा यहाँ मैं, और इस तरह से अप्लाई कर दूंगा ट्रांसपेरेंसी इस पर। ये देखिए अब हमारा ये खेल शुरू होता है कि हमें कितनी रिफ्लेक्शन दिखानी है लाइट की यहाँ। ये देखिए एज कितनी शार्प दिखनी चाहिए हमारी, वो सब ये इस तरह हम वाइट पर अप्लाई कर देंगे। एक चीज़ और कर सकते हैं आप इसमें अगर आप चाहें तो, वैसे ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ ट्रांसपेरेंसी में जाकर यहाँ से मोड चेंज कर सकते हैं, सॉफ्ट लाइट या हार्ड लाइट कोई भी। देखिए सॉफ्ट लाइट में थोड़ी सी लाइट एजेस आ जाएंगी और हार्ड लाइट हम यूज़ करेंगे तो यहाँ ये एजेस हार्ड हो जाएंगे थोड़ी सी। अब मैं चलिए यूज़ कर कर ही दिखा देता हूँ आपको, अदरवाइज़ आप नॉर्मल भी रख सकते हैं, कर लेंगे तो भी अच्छा है। तो देखिए ये मैंने कॉपी, इसका भी यहाँ पर भी कॉपी कर लेता हूँ सेम, एक ही ऑब्जेक्ट हमारा काफ़ी है। इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगा, पावर क्लिप करूँगा, इसके अंदर मजेंटा वाले के अंदर फिल कर दिया मैंने इसको, ताकि ये एक ऑब्जेक्ट बन गया। अब मैं इसका ये पोर्शन नन कर दूंगा, मजेंटा कलर फिल। ये देखिए ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट आ गया इसके अंदर, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा और एक्स्ट्रा थोड़ा सा डायमेंशन देंगे हम, डिज़ाइन को थोड़ा सा डेप्थ और निकाल देंगे। तो इसको हम आउटलाइन वाले पोर्शन को सिलेक्ट करेंगे, जो आउटलाइन था हमारा ग्रेडियंट है, हम ड्रॉप शेडो सिलेक्ट करेंगे और यहाँ ड्रॉप शेडो अप्लाई करेंगे हल्का सा। देखिए यहाँ मैं मिडिल करूँगा, यहाँ से मैं इन्वर्स स्क्वायर करूँगा, फेदर थोड़ा सा बढ़ा दूंगा, डेंसिटी थोड़ी सी बढ़ा दूंगा। ये देखिए कितना अच्छा रियलिस्टिक एकदम बनकर आया है। अच्छा, ये बनने के बाद भी आप एक्सपेरिमेंट और कर सकते हैं। मैं इसको ब्रेक अपार्ट कर रहा हूँ। अगर आप चाहते हैं ये ड्रॉप शेडो आउटसाइड ना आए, सिर्फ इनसाइड आए, तो आप इसको सिलेक्ट करेंगे, पावर क्लिप और इस ट्रांसपेरेंट वाले ऑब्जेक्ट के अंदर कर देंगे। देखिए ये सिलेक्ट क्योंकि फ्रंट पर आ गया ये, इसलिए नहीं हो रहा। मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, ऑब्जेक्ट को, वाइट को, इसको फ्रंट पर ले आऊँगा लेयर को। देखिए मैं इसको सिलेक्ट किया, सॉरी शिफ्ट के साथ पेज अप कर रहा हूँ मैं। अब मैंने ड्रॉप शेडो देखिए सिलेक्ट किया ये, और इसको पावर क्लिप कर दूंगा इनसाइड इस ट्रांसपेरेंट वाले के। देखिए तो अब ये एजिस पर इनसाइड नहीं, आउटसाइड नहीं आई है, सिर्फ इनसाइड शेडो आ गया है। तो आप जैसा चाहें यूज़ कर सकते हैं। तो मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, मुझे तो वो अच्छा लग रहा है ये वाला पोर्शन। तो ये एक हमारा रिफ्लेक्शन बन गया सिंपल। अब नेक्स्ट पर चलते हैं हम फिर से। ये हमारे पास शेडो है, हम इसको रोटेट कर लेंगे सिंपल। यहाँ प्लेसमेंट अपने हिसाब से कर लेंगे जहाँ आप चाहते हैं। फिर इसकी एक कॉपी करेंगे हम, यहाँ इस तरह रोटेट कर लेंगे। इसकी प्लेसमेंट भी हम जहाँ रखना चाहें वहाँ रख सकते हैं। रिफ्लेक्शन की एजेस जहाँ से हम दिखाना चाहें, किसी को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से ड्रॉप ड्रैग करके इस तरह थोड़ा सा लाइट कर लेंगे और इसी तरह इसको भी थोड़ा सा लाइट कर लेंगे। देखिए इसको बढ़ा सकते हैं आप या घटा सकते हैं, जैसा भी आप एडजस्ट कर लेंगे। इसको ड्रैग कर कर देखिए ये आ गया। अब इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, वाइट रिफ्लेक्शन को, ये देखिए, और हम इसको ग्रुप कर लेंगे एक साथ और इस वाले शेप के अंदर मजेंटा के फिल कर देंगे, आउट पावर क्लिप इनसाइड। ये देखिए ये हो गया। तो अब ये भी हो गया। मैं इसको मजेंटा कलर को नन कर देंगे और ये ऑब्जेक्ट रह गया है। ठीक है, अब हम इसमें फिर से इसी तरह का शेडो बना सकते हैं। चलिए हम थोड़ी देर के लिए शेडो को भूल जाते हैं, हमें शेडो की ज़रूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, ऐसी रिफ्लेक्शन दिखाएंगे आपको। ये ये देखिए ये रिफ्लेक्शन बनी हुई है। तो इसके लिए हम इसको जूम कर लेता हूँ मैं। हमें दो चीज़ें चाहिए होंगी, सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट चाहिए होगा और उसमें दो हमें काम करने होंगे। एक तो ये ऑब्जेक्ट हमने इस तरह का ओवल बना लेंगे ये, और इसके अंदर ब्लैक फिल कर दूंगा मैं। ये देखिए ट्रांसपेरेंसी टूल का यूज़ करूंगा। यहाँ से देखिए जूम कर कर दिखाता हूँ मैं आपको। ये वाले ऑप्शन में जाऊंगा ट्रांसपेरेंसी में, सेकंड वाले में, जिससे ये हमें अलग अलग शेप्स में देगा। रेडियल में देंगे हम इसको। ये देखिए रेडियल में ये पोजीशन आ गई हमारे, आप देख सकते हैं रेडियल करते ही। तो हमने रेडियल किया। अब मेरा ये ट्रांसपेरेंसी टूल सिलेक्ट होगा। मैं यहाँ से कोई डार्क कलर चूज कर कर देखता हूँ, हार्ड लाइट या वाइट कर दूंगा इसको, सॉरी वाइट के ऊपर हार्ड लाइट यूज करेंगे हम। ये देखिए, और इसको हम यहाँ सेंटर में ले आएंगे कहीं। ये देखिए सेंटर पॉइंट इसका पकड़ लेंगे हम और अंदाजे से हम यहाँ सही जगह पर ले आएंगे। जब अब इसको हम कंट्रोल के साथ डबल क्लिक कर कर इस तरह रोटेट कर लेंगे इस एंगल पर, कॉपी, और इसको रोटेट कर कर इस एंगल पर ले आएंगे लाइन के, ताकि इस लाइन से हमें रिफ्लेक्शन दिखाई दे इस तरह का। अगर आप चाहते हैं इस लाइन पे ना दिखाई दे तो आप अपनी पसंद से इस तरह भी एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए ये ये भी अच्छा लगेगा। इसी तरह इन दोनों को हम कॉपी कर लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे, ग्रुप कर लेंगे एक बार, ग्रुप ऑब्जेक्ट्स, और इसको वाइट पोर्शन पर रख लेंगे यहाँ हम कॉर्नर पर, एज पर। तो ये वाइट एज पर आ जाएगा, तो ये रिफ्लेक्शन अच्छा दिखाई देगा। बड़ा छोटा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। देखिए इसको मैं एंगल चेंज कर लेता हूँ यहाँ है, क्योंकि दिख नहीं रहा है, दिखना चाहिए थोड़ा सा। और इस तरह यहाँ पर भी ये देखिए इस तरह इसकी और एजेस अगर ऐड करना चाहें इस तरह और भी कर सकते हैं आप। ये मैं इसको ऐसे कर देता हूँ, चलिए फिर इसको यहाँ कॉपी कर कर रख सकते हैं आप, जहाँ आपको लगे सूटेबल के वाइट का रिफ्लेक्शन है, वाइट पर हमें स्पार्कल दिखाना है इस तरह से। जितना ऐड करना चाहें मैं एक्स्ट्रा भी रख सकता हूँ। ये देखिए यहाँ रख देता हूँ कहीं, ये आ गया। तो इस तरह कर सकते हैं आप। इसी तरह मान लीजिए ये नहीं है हमारे पास, इसको मैं साइड में बाहर रख लेता हूँ। कोई और शेप है, मान लीजिए मेरे पास ये इस तरह का सर्कल है, जैसे मैं लीफ बनाना अक्सर आपको सिखाता हूँ, ये यहाँ से लीफ बना लेंगे हम और यहाँ बाहर रख कर ट्रिम कर कर दिखा देता हूँ। ये देखिए इसको यहाँ से, सॉरी ये वाला लेना था मुझे, गलत कर दिया था मैंने, और इसको हम यहाँ से रिफ्लेक्ट रोटेट कर लेता हूँ, या वर्टिकल भी बना सकते हैं आप। ये देखिए ये आ गया। और इस पर भी हम वही सब कुछ करेंगे, वाइट फिल करेंगे फिलहाल टेम्परेरी, यहाँ डबल क्लिक करेंगे, थिकनेस इसकी टू पॉइंट की रख लीजिए, ज़्यादा नहीं रखना चाहते तो और अच्छा बनेगा। और यहाँ से हम इसको अरेंज में जाएंगे, आउटलाइन को कन्वर्ट टू कर्व कर देंगे। देखिए दोनों सेपरेट हो जाएगा, सब कुछ वही है। अब मैं इसको यहाँ ले आऊँगा, देखिए ग्रेडियंट, चलिए दोबारा मैनुअली डाल देता हूँ, मैं सोच रहा था ऐसे फिल कर दूंगा। ये ग्रे लिया मैंने, ग्रेडियंट टूल लिया, ये यहाँ से ग्रेडियंट फिल किया, यहाँ फिर से ग्रे कर दिया एज पर, बीच में वाइट, फिर यहाँ कोई ग्रे ले लूँगा लाइट, सॉरी मैंने गलत जगह हो गया अप्लाई, इसके सेंटर में लाना है मुझे यहाँ इस तरह, फिर यहाँ वाइट एक और ऐड कर देता हूँ। चलिए आप यहाँ वाइट ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं अगर आप चाहें, या इसको डिलीट कर कर यहाँ वाइट को यहाँ ले आ सकते हैं एज पर, बिल्कुल जहाँ आप जैसा अच्छा लगे आपको उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये हमने इसमें एजिस पे कर दिया, इसको मैं फिर से मजेंटा कर लेता हूँ डार्क। इस बार फिर हम लाएंगे इसी वाले को, हम ले सकते हैं, ये जो शेप है हमारे पास इसकी कॉपी कर लेते हैं। देखिए मैं बड़ा कर रहा हूँ इसको और आउटलाइन में कर रहा हूँ मैं इसको ये येलो कलर की, ताकि दिख सके। मैं इसको यहाँ कहीं इस तरह अप्लाई कर सकता हूँ, ये देखिए, या शेप को इस तरह मैनुअली चेंज कर सकता हूँ थोड़ा सा, ये देखिए जहाँ भी मुझे अच्छा लगेगा मैं उस हिसाब से एडजस्ट कर लूँगा। या इसको इस बार बॉटम में ले सकते हैं हम। देखिए शेडिंग को देखिए यहाँ इस तरह कर लीजिए कुछ रोटेट, और वाइट फिल, आउटलाइन नन, फिर से ट्रांसपेरेंसी टूल, ये इस तरह। देखिए ट्रांसपेरेंसी टूल बहुत यूज़फुल टूल है। और यहाँ फिर से मैं ओवरले या डार्क लाइट कर दूंगा, सॉफ्ट लाइट देखिए लाइट हो जाएगा ज़्यादा, लेकिन मैं हार्ड लाइट पसंद कर रहा हूँ, मैं हार्ड लाइट रखता हूँ ताकि थोड़ा सा दिखाई दे कंट्रास्ट। अब फिर से इसको मैं पावर क्लिप इनसाइड कर दूंगा इसके, और इस कलर को नन कर दूंगा। ये एक रिफ्लेक्शन और बन गया, लेकिन अभी ये इतना मज़ेदार नहीं आ रहा है, तो हम इस पर और एक्सपेरिमेंट करते हैं। देखिए ऑल्ट के साथ मैं सेलेक्ट करूंगा इसको बिहाइंड, इस बार ट्रांसपेरेंसी टूल सेलेक्ट किया, मैं रेडियल ट्राई कर कर देखता हूँ इसमें। देखिए रेडियल आ गया, इसको मैं इस तरह कुछ कर कर देखते हैं, अगर कुछ पसंद आए तो बात बने तो, अदरवाइज फिर हम इसको चेंज कर लेंगे अगर अच्छा नहीं लगता है तो। देखिए ये भी अच्छा है, हम इसको थोड़ा सा शेप चेंज कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह का कुछ आ जाएगा। देखिए वाइट को हम घटा बढ़ा सकते हैं यहाँ से, यहाँ ग्रे ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा है। मैं कंट्रोल जेड करके स्ट्रेट ही करूँगा, वो ज़्यादा बेटर है। ये आ गया। हम इसकी एजिस को शार्प कर लेंगे, यहाँ क्लोज कर लेंगे इसको एज के। देखिए यहाँ रिफ्लेक्शन कम होगा लेकिन एजिस शार्प हो जाएंगे यहाँ, देखिए इस तरह। ये देखिए ये बन गया। अब जैसे हमने इसमें दिया हुआ है, देखिए इसके कलर चेंज कर देते हैं एक का। मैं यहाँ से ग्रेडियंट ये वाला ले लेता हूँ, ये अच्छा नहीं लग रहा, इसको बड़ा कर लेता हूँ। इसको ग्रेडियंट को हम चेंज करेंगे, यहाँ से सियान कर कर देखेंगे, सियान अच्छा है। ऑरेंज करेंगे, ऑरेंज भी अच्छा है, ऑरेंज रख लेते हैं। चलिए इस तरह चेंज भी कर सकते हैं इसकी डायरेक्शन। चलिए ये मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, हमारा वैसे ट्यूटोरियल ग्रेडियंट का नहीं है, ठीक है। अब इसकी शेडिंग वगैरह के साथ आप इसकी ड्रॉप शेडो अगर देना चाहें यहाँ पर, ये देखिए मैं ड्रॉप शेडो ऐड कर रहा हूँ इसमें, तो ड्रॉप शेडो थोड़ा सा इसको और इंटेंस और अच्छा बना देता है। देखिए बन गया सही। फिर इसको चाहे ब्रेक अपार्ट कर लीजिए, ये बन गया आपका ये वाला भी। अच्छा, इसको बहुत बार आप प्रेजेंटेशन के लिए दिखाना होता है तो यहाँ पर एक इस तरह से ऐड कर दीजिए सेंटर में, इसमें ब्लैक कलर देंगे हम, ट्रांसपेरेंसी ये वाली और ये वाली, ये देखिए। अब हम यहाँ ट्रांसपेरेंसी में मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ सिंपल, ये हो गया। इसको ब्लैक ज़्यादा डार्क है तो यहाँ से आप सिर्फ परसेंटेज आपकी सिलेक्ट करके लाइट और डार्क कर सकते हैं और यहाँ पर इस तरह दिखा सकते हैं। ये देखिए इसकी शेडिंग आ गई। तो इस तरह से किसी भी वेक्टर शेप पर आप बनाकर आसानी से इस तरह की रिफ्लेक्शन दिखा सकते हैं। इवन टेक्स्ट के ऊपर भी कर सकते हैं आप यही सब कुछ। तो ये आज का वीडियो था लाइटिंग का और रिफ्लेक्शन का, थोड़ा सा दिखाना था आप लोगों को, समझाना था। देखिए इसको मैं थोड़ा देर के लिए चेंज कर देता हूँ, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ये कर देते हैं। तो कैसा लगा आज का ट्यूटोरियल हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। ये रिफ्लेक्शन की टेक्निक आपको पहले से पता थी या नहीं थी, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, बस यही कह सकता हूँ, ताकि मैं ला सकूँ आपके लिए नए वीडियो जल्दी जल्दी अच्छे अच्छे। और किस तरह के वीडियो आपको चाहिए बताइए मुझे कमेंट में। चलिए देखते रहिए C D T F B. Thank you watching for C D T F B. Thank you for being a part of C D T F B family.